दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंडिया में लिखी हुई फ़र्स्ट नोवेल जिसको इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा गया था, जिसका नाम है Rajmohan's Wife. इसको लिखा था Bankim Chandra Chatterjee ने, बहुत ही फ़ेमस नोवेल है। मैं ढंग से इसकी समरी डिस्कस करूँगा, डिटेल से बताऊँगा, वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है तो पेशेंस रखना पड़ेगा थोड़ा सा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
राजमोहन की पत्नी। इस नोवेल को लिखा था Bankim Chandra Chatterjee ने, जिन्हें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय भी कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि ये इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी हुई फ़र्स्ट नोवेल्स में गिनी जाती है और ये Bankim Chandra Chatterjee की फ़र्स्ट नोवेल थी, डेब्यू नोवेल थी। चलो मैं शुरू करता हूँ कहानी इसकी। ये कहानी शुरू होती है, एक दोपहर का टाइम होता है। बंगाल प्रेसिडेंसी में राधागंज नाम का एक गांव था। वहाँ पर एक तीस साल की औरत जो अचानक एक झपकी से जागती है, अपने कपड़े पहनती है और अपने घर से बाहर निकलती है, पास के घर में जाती है। अब पास के घर में उसकी मुलाकात होती है अट्ठारह साल की अभी अभी एक लड़की की शादी हुई है उस लड़की से। अब दोस्तों, दोनों औरतों का नाम हमें नहीं पता, एक तीस साल की, एक अट्ठारह साल की है। दोनों औरतें आपस में बातचीत करती है और इसी बातचीत में हमें पता चलता है कि जो तीस साल की औरत है उसका नाम है कनकमयी। क्या नाम है? कनकमयी। को आगे हम इस कहानी में कनक कहकर बुलाएंगे। वो इस अट्ठारह साल की औरत के पास इसलिए आई है, कहती है कि चलो नदी से पानी भरने चलते हैं। अब ये जो अट्ठारह साल की लेडी है जिसका नाम हमको नहीं पता, इसको मालूम है अगर ये अपने पति से पूछे बिना घड़ा लेकर पानी भरने जाएगी तो इसका पति क्या रिएक्ट करेगा। लेकिन फिर भी ये अगर इससे मिलने आई है तो ये उठाती है घड़ा अपना और चल देती है कनक के साथ में बाहर पानी भरने के लिए। अब दोस्तों, मैं इस कहानी में दो कैरेक्टर्स की एंट्री करवाने जा रहा हूँ। दो कैरेक्टर्स जो दो चचेरे भाई हैं, मतलब कज़न हैं, आपस में बातें कर रहे हैं। बड़े भाई का नाम है माथुर घोष और छोटे भाई का नाम है माधव घोष। अब इन दोनों के कैरेक्टर्स के बारे में समझने से पहले हमें थोड़ा सा इनका बैकग्राउंड जानना पड़ेगा। ये माथुर कलकत्ता से आया राधागंज में और ये दोनों भाई हैं, कज़न हैं, मैंने आपको पहले भी बताया। ये दोनों अपनी खिड़की से बाहर देखते हैं कनक और उस 18 साल की लेडी को पानी लेकर जब घर जा रही थी नदी से पानी भरकर, तो अचानक तो एक अचानक तेज हवा का झोंका आया और वो 18 साल की लेडी जो थी उसका घूंघट उठ गया और चेहरा सामने आ गया। अब इन दोनों भाइयों में ये जो माधव था छोटा वाला, इसने उस लेडी को पहचान लिया, 18 साल की लेडी जिसका नाम हमें अभी तक नहीं पता है, मातंगिनी। माधव ने जब उसे पहचाना तो माथुर ने पूछा, तुम जानते हो इसको? माधव बोला, हाँ ये मेरी साली है।
ये तुम्हारी साली है? हाँ, ये राजमोहन की वाइफ है। अब ये राजमोहन कौन है हमें आगे पता चलेगा। तो कनक और मातंगिनी जो नदी से पानी भरने गई थी वो अपने अपने घर लौट आती है। अब मातंगिनी जानती है कि उसका हस्बैंड ये बात जानकर बहुत गुस्सा करेगा कि वो उसकी परमिशन के बिना पानी भरने के लिए बाहर कैसे गई। अब दोस्तों हम थोड़ा फ्लैशबैक में चलते हैं, प्रेजेंट में भी आएंगे, पहले पास्ट जान लेते हैं कि ये कहानी आखिर है क्या। एक बंगाली जमींदार था, उसका नाम था बंशी बदन। उसने मरने से पहले अपनी प्रॉपर्टी अपने तीन बेटों में बांट दी थी। सबसे पहला बेटा था रमाकांत, दूसरा बेटा था रामकनाई और तीसरा बेटा था रामगोपाल। इन तीनों के बीच में बांट दी। ये रमाकांत माथुर का पिता था और रामकनाई माधव का पिता था। रामगोपाल की कोई बच्चा था नहीं। मैंने आपको बताया था ना कहानी की शुरुआत में माथुर और माधव कजन है आपस में, तो ये इसका फादर था, ये इसका फादर था। अब रमाकांत ने कभी भी अपनी मर्जी से अपने बेटे माथुर को इंग्लिश एजुकेशन नहीं दिलवाई, लेकिन उसने अपने बेटे को प्रैक्टिकल नॉलेज सिखा दी कि प्रॉपर्टी को कैसे संभाला जाए। जबकि माधव का बाप रामकनाई बहुत खर्चीला था स्वभाव से। वो क्या करता था, उसने सारी संपत्ति अपनी उड़ा दी, जिसके कारण लोग उससे पैसे लूटते रहे लूटते रहे, लेकिन अपने बेटे को एक अच्छी खासी एजुकेशन उसने दिलवाई। और अपने बेटे माधव की शादी उसने हेमांगिनी नाम की एक अच्छी खूबसूरत लड़की से भी करवाई। और दोस्तों ये हेमांगिनी जो थी ये मातंगिनी की बड़ी बहन थी कि मातंगिनी की शादी राजमोहन नाम के एक आदमी से कर दी गई। अब कैसा लगता है जब एक बहन की शादी तो अच्छे घर में हो गई, अच्छे लड़के के साथ में हो गई, और दूसरे, दूसरी बहन की शादी राजमोहन नाम के एक निकम्मे आदमी से हो गई। यहाँ तक कि मातंगिनी ने क्या किया था, हेमांगिनी के पास में गई थी अपनी बड़ी बहन के पास में कि मेरे पति के पास काम नहीं है, अपने पति से बात करो माधव से और उसे नौकरी दो, एक ऐसा काम जो वो कर सके, ऐसा कोई काम दो। अब माधव ने सीधा जाकर राजमोहन से बात की कि तुम काम करोगे? राजमोहन बहुत गुस्सा हो गया, ये मुझे काम देगा। लेकिन फिर बाद में बोलता है, डायरेक्टली तो नहीं बोला, बोला मेरे पास घर नहीं है राधागंज में रहने के लिए। तो माधव बोला तुझे घर की टेंशन है, मैं तुझे घर भी दूंगा, चिंता मत कर। और आखिर राजमोहन को ना चाहते हुए भी यहाँ पर काम करना पड़ा और यहाँ पर वो अपनी बीवी के साथ में राधागंज में रह रहा है। अब दोस्तों तीसरा जो भाई था रामगोपाल, मैंने आपको बताया था, तो उसका कोई भी बच्चा नहीं था। उसने मरने से पहले क्या किया था, अपनी प्रॉपर्टी माधव के नाम कर दी थी एक शर्त पर कि मेरी बीवी का जिंदगी भर ख्याल रखेगा। मतलब माधव को अपने चाचा रामगोपाल की प्रॉपर्टी मिल गई एक शर्त पर कि वो अपनी चाची का ख्याल रखेगा। तो ये पूरी इस फैमिली की कहानी है। अब कहानी प्रेजेंट में आ जाती है।
तो मातंगिनी को वो देखता है, कौन? माधव। कहता है ये तो मेरी साली है, ठीक है। तो मातंगिनी नदी से पानी भरने के बाद में घर लौटती है, तो उसका हस्बैंड राजमोहन गुस्सा करता है, बहुत डांटता है, मारा पीटी भी करता है। वो बेचारी रोने लगती है। वो क्या करती है? राजमोहन बहुत ही अब्यूसिव टाइप का हस्बैंड है। वो अपनी वाइफ को मारता भी है, गालियां भी देता है और पूरी तरीके से हक जमाए रखने की कोशिश करता है, और वो बेचारी बदले में रोती रहती है। यहाँ ये जो माधव है ये अपने घर में रहता है, तभी इसका वकील गोकुल इसके पास में आता है। वो कहता है कि आपकी चाची, मतलब राम गोपाल की विधवा पत्नी ने आप पर मुकदमा दायर किया है। वो कहती है कि आपने जो राम गोपाल से वसीयत बनवाई थी ना, वो जाली है। राम गोपाल ने कभी अपनी प्रॉपर्टी आपके नाम की ही नहीं, और इस केस को लड़ने के लिए पार्षद उस लेडी को सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर माधव कहता है मेरी चाची मेरे खिलाफ में मुकदमा दायर कर रही है, बड़ी अजीब बात है, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। वो मिलने की कोशिश भी करता है, लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ये माथुर जो है ना, ये अंदर का बहुत ही नीच किस्म का आदमी है। यहाँ पर माधव अपनी चाची को ढूंढने जाता है, वहाँ पर इसकी चाची इसको नहीं मिलती। किसी ने इसको बताया कि ये इसकी चाची माथुर के घर के आसपास दिखी थी, जिसका कज़न है ना माथुर। अब कहानी मातंगिनी पे वापस आती है, जो बिना कुछ खाए पिए अपने कमरे में अपने पुराने दिनों को याद करती है जिसने अपनी बहन के साथ गुजारे थे। अभी खिड़की खोलने के लिए जब वो उठती है, तब अनजाने में कमरे के ठीक बाहर गार्डन में वो दो आदमियों को आपस में बात करते हुए सुनती है। उन दो आदमियों में एक तो इसका हस्बैंड था राजमोहन, और दूसरा आदमी था वो एक डकैत था। डकैत मतलब एक नेता टाइप का था, जिसको सरदार नाम से जाना जाता है पूरे एरिया में। तो सरदार और इसका हस्बैंड राजमोहन आपस में बातें कर रहे थे, शायद कोई प्लान बना रहे थे किसी डकैती का। राजमोहन उस वसीयत को चुराने के इरादे से प्लान बना रहा था, जो वसीयत माधव के लिए लिखी गई थी, उसके चाचा राम गोपाल ने लिखी थी ना मरने से पहले कि मेरी बीवी का ख्याल रखेगा, वो वसीयत चुराने के इरादे से प्लानिंग बना रहे हैं। उसका हस्बैंड राजमोहन क्या बोल रहा था, देखो मैंने तुम्हें जो जानकारी दी है उसके बदले में मुझे एक बड़ा हिस्सा मिलना चाहिए। तभी अचानक एक मिनट, वो पीछे जाकर देखता है मातंगिनी को देखने के लिए कि मातंगिनी सो रही है क्या कमरे के अंदर, खिड़की से झांक कर देखता है तो मातंगिनी चुपचाप सोने का नाटक करने लग जाती है। ऐसे दिखाना चाहती है कि वो कुछ नहीं सुन रही। जब सरदार और राजमोहन वहां से चले जाते हैं तो डरी हुई मातंगिनी डर मत सोचने लगती है कि अब क्या करूं, मेरा हस्बैंड तो बहुत गलत काम करने जा रहा है। माधव को इस डकैती के बारे में बताना पड़ेगा। वो फैसला करती है कि वो माधव के पास में जाएगी और सारी बात बताएगी। माधव को जब इस डकैती के बारे में पता चलता है तो वो एकदम चौकन्ना हो जाता है, अपने गार्ड्स को तैयार कर देता है।
और जब लड़ाई होती भी है डकैतों के बीच में और गार्ड्स के बीच में, तो ये सीधी बात टल जाती है, सीधी तरीके से बात टल जाती है। माधव मातंगिनी को कहता है कि तुम्हारी मदद का बहुत बहुत शुक्रिया, तुम नहीं होती तो शायद आज डकैती हो जाती घर के अंदर। अब दोस्तों, मातंगिनी ने आज तक अपने आप को बहुत रोका है, आज वो खुद को रोक नहीं पाई और माधव के लिए अपने प्यार को वो उसके सामने जाहिर कर देती है। दरअसल जब इसकी बहन हेमांगिनी के लिए इसका जब रिश्ता आया था ना माधव का, तो ये उस टाइम से माधव को बहुत पसंद करती थी, उस टाइम से। लेकिन इसकी शादी अनफॉर्चुनेटली उस राजमोहन से हो गई। फिलहाल माधव उसके प्यार की सारी बात सुनता है, लेकिन बेचारा कुछ नहीं कर पाता क्योंकि शादीशुदा है। अब सुबह सुबह वो मातंगिनी को अपनी नौकरानी करुणा के साथ में भेज देता है कि जाओ घर जाओ अपने। जब ये अपने घर पर जाती है तो इसके हस्बैंड को पता चल जाता है कि ये सारा किया धरा इस औरत का है। अब दोस्तों, सिर्फ वो पानी भरने के लिए नदी के किनारे गई थी, तब उसने उसको इतना सुनाया था, मारने पर उतर आया था। अब तो ये चाकू लहराते हुए बस उसको मारने ही वाला होता है, तभी अचानक इसी के आदमियों से इसकी झड़प हो जाती है। कौन? वो सरदार, सरदार और दो डाकू आकर इस पर हमला कर देते हैं। इस जब बीच में केओस होता है, मतलब आपस में ये लोग लड़ रहे होते हैं, तो यहाँ से मातंगिनी भाग निकलती है। यहाँ पीछे से राजमोहन उन लोगों को समझाता है कि मैंने कुछ नहीं किया है, मुझे छोड़ो। राजमोहन मन ही मन कसम खाता है कि छोड़ूंगा नहीं इस औरत को। मातंगिनी यहाँ से भाग कर जाती है अपनी तीस साल की दोस्त कनक से मिलने के लिए। कनक, कनक के पास में जाती है और उसे बताती है कि राजमोहन गुस्से में है और मुझे मारने के लिए उतर आया, मुझे छुपने के लिए जगह चाहिए। तभी वहाँ पर सुखी की माँ करके एक औरत थी जिसको सुखी की माँ बोलते हैं, वो कहती है कि मेरे पास में जगह है, चलो मेरे साथ में। वो लेडी अपने साथ में लेकर जाती है उसे माथुर के घर पर। दोस्तों, ये माथुर के घर पर काम करती थी लेडी, और माथुर के घर पर ले जाकर वो माथुर की बड़ी वाली बीवी जो थी तारा, उससे उसको मिलवाती है और कहती है कि ये पूरी कहानी सुनाती है इसकी। पूरी कहानी सुनने के बाद तारा कहती है कि मैं कुछ करूंगी, लेकिन इस घर में रहने के लिए माथुर की परमिशन चाहिए। जब वो आएंगे तो उनकी परमिशन लेनी पड़ेगी। तो कुछ मिनट बाद में माथुर कमरे में आता है, तारा उसे सारी बात सुनाती है और फिर बोलती है कि ये मातंगिनी है, इसको घर में रहने के लिए जगह चाहिए। दोस्तों, इसी बीच इसकी जो दूसरी बीवी थी, माथुर की दूसरी बीवी थी चंपक, जो बीस साल की थी, वो नाटक करती है, कहती है मैं नहीं रहने दूंगी इसको घर में। और इसी बात पर माथुर और चंपक दोनों की बहस हो जाती है। अब उस रात तो मंदाकिनी इन्हीं के घर में रहती है। अगली सुबह एक आदमी आता है इनके घर के बाहर, वो आदमी राजमोहन था, कहता है कि मुझे अपनी बीवी वापस चाहिए, मैंने उसे माफ़ कर दिया है, मैं उसे अपने घर ले जाना चाहता हूँ, लाओ कहाँ है मेरी बीवी। और आखिर वो, वो मंदाकिनी को अपने साथ में अपने घर पर ले आता है, बल्कि सुखी की माँ के पास छोड़ दिया कि इसको घर पहुँचा देना।
अब दोस्तों ये इसे डायरेक्टली घर पर नहीं लेके आया।
और ये पहुँच गया एक राधागंज में एक झोंपड़ी, जंगल में बीचों बीच एक झोंपड़ी बनी हुई थी, वहाँ पर। वहाँ पर इसके साथी सरदार, बीकू, ये सब आपस में बैठे हुए थे और डिस्कशन कर रहे थे कि किस तरह से हम उस वसीयत को चुराएंगे। ये लोग किसके साथ में डिस्कशन कर रहे थे दोस्तों? उस वकील गोकुल के साथ में। ये वकील गोकुल जो माधव का वकील है, ये भी इनके साथ में मिला हुआ है कि कैसे हम दूसरी कोशिश करेंगे उस वसीयत को चुराने के लिए, और इसके लिए हमें उस मातंगिनी को रास्ते से हटाना पड़ेगा। राजमोहन वहाँ पर आता है और फिर बोलता है कि हाँ, मुझे अपनी बीवी पसंद नहीं है, मुझे उससे नफरत हो गई है, लेकिन मैं उसे मारना नहीं चाहता। तो सरदार बोलता है कि तुम्हें अपने परिवार को तो छोड़ना ही पड़ेगा, और देखो अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो ध्यान रखना मैं क्या हूँ। मोहन उसकी धमकियाँ सुनकर घर लौट आता है। दोपहर का खाना खाने के लिए बैठता है तो अपनी बहन से बोलता है कि बुलाओ उस मातंगिनी को। तो उसकी बहन बोलती है, किशोरी, उसकी बहन का नाम है किशोरी, वो बोलती है कि भाभी तो आई नहीं है। बोला सुखी की माँ को छोड़ने के लिए बोला था तुम्हारी भाभी को, आई नहीं है। वो बोलता है कि, वो बोलती है कि नहीं अभी तक तो वापस नहीं आई है। तो अब राजमोहन गुस्सा हो जाता है कि अभी तक घर लौट कर नहीं आई है। और दोस्तों मातंगिनी को गायब हुए तीन दिन हो गए, तीन दिन तक उसका कोई अता पता ठिकाना नहीं था कि वो लेडी गई कहाँ पर। दूसरी तरफ ये माधव, माधव भी पता नहीं किन ख्यालों में खोया हुआ था, उठता है, बाहर की तरफ जाता है, तभी अचानक इसकी किडनैपिंग हो जाती है। दो लोगों ने इसको किडनैप कर लिया। मातंगिनी गायब है, माधव को भी किडनैप कर लिया गया है। अब आगे कहानी में क्या होता है, ये माथुर जो था ये अपनी बड़ी बीवी तारा के कमरे में सोने की कोशिश कर रहा था। तारा वहां पर मौजूद थी। लगातार वो माथुर को नोट कर रही थी कि माथुर बहुत बेचैन है। वो उसकी बेचैनी का कारण पूछती है। देखो दोस्तों, तारा बहुत समझदार लेडी है, वो समझ गई थी कि उसका हस्बैंड कुछ ना कुछ तो कर रहा है। अचानक परेशान होना और लोगों की आवाज़ सुनते ही घर से चले जाना, ये क्या क्या चीज़ थी। अब दोस्तों माधव की किडनैपिंग हो गई थी। माधव की जब किडनैपिंग हो गई, वो जब जागा तो उसने खुद को एक छोटे अंधेरे कमरे में अकेला पाया। वो वास्तव में एक गोदाम टाइप का था और उसकी किडनैपिंग किसने की थी? सरदार ने और बीकू ने। वो अंदर आते हैं। माधव डायरेक्टली सिर्फ एक ही चीज़ पूछता है उन दोनों से कि तुम दोनों को मेरी किडनैपिंग करने के लिए किसने कहा?
हालाँकि माधव जानता है कि उसके बड़े भाई माथुर ने ये काम किया होगा। वो लोग बस उससे उसकी वसीयत मांग रहे थे कि वसीयत दो, वसीयत। दरअसल ये डाकू लोग इसकी वसीयत का क्या करेंगे? वसीयत का असली काम तो इसके ये जो चचेरे भाई माथुर का था। इस बंदे ने ही इन डाकुओं को तैयार किया, राजमोहन को तैयार किया, इन सबको तैयार इसी ने तो किया था कि इसको लगता था कि राम गोपाल ने जाते जाते अपनी सारी प्रॉपर्टी अपने इस भतीजे के नाम कर दी, इसके नाम क्यों नहीं की? क्यों? तभी अचानक इस सरदार को और बीकू को कुछ चीखें सुनाई देती है, कुछ आवाजें सुनाई देती है। देखो, ये जानना चाहते हैं कि आवाजें आ कहाँ से रही है, लेकिन ये जान नहीं पाते तो इनको लगता है कोई भूत है और भूत भूत करते हुए ये दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। अब दोस्तों, ये कोई भूत नहीं था, बल्कि माथुर की बीवी थी तारा। वो इसको बचाने के लिए आई थी। तारा कभी माधव की अच्छी दोस्त होती थी बचपन में। और जब इसको डाउट हुआ कि इसका हस्बैंड कुछ गलत कर रहा है, तब ये यहाँ पर इस गोदाम में पहुँची और इस गोदाम में इसको किडनैप किया हुआ माधव मिला। माधव को ये बचाती है, लेकिन दोस्तों चीख की आवाज इसकी नहीं थी, चीख की आवाज कहीं और से आ रही थी, चिल्लाने की आवाज कहीं और से आ रही थी। अब इधर-उधर ढूँढने के बाद में उसी गोदाम में माधव को एक छोटा सा दरवाजा मिल जाता है और बड़ी मुश्किल से माधव उसे खींच-खींच कर खोलता है। दरवाजे से कुछ सीढ़ियाँ नीचे जा रही थी काफी अंदर तक। ये दोनों उतर कर सीढ़ियों के नीचे उतरते हैं और पहुँचते हैं एक कमरे में, जहाँ पर बिस्तर पर एक औरत लेटी हुई थी। और वो औरत कौन थी? मातंगिनी। ये लोग मातंगिनी को उस कमरे से बाहर लेकर आते हैं और वापस लाकर उसको होश में लाते हैं। देखो दोस्तों, मैंने आपको कहा था कि माथुर बहुत ही नीच आदमी है। माथुर ने ही इस मातंगिनी को किडनैप करवाया था। दरअसल जब पहली बार मातंगिनी को उसने देखा था, तब से ये उसके साथ में सोना चाहता था। इसने मातंगिनी को किडनैप भी करवाया। किसके जरिए? सुखी की माँ के जरिए। सुखी की माँ असलियत में माथुर के लिए काम करती। माथुर ने सबको खरीद रखा था। अब एक तूफानी शाम हम देखते हैं कि माथुर सरदार से मिल रहा था। सरदार बोलता है कि बीकू को गिरफ्तार कर लिया गया है पुलिस वालों ने, और उसने पुलिस वालों के सामने सब कुछ कबूल कर लिया है। वो माथुर को कहता है कि आप अपना ख्याल रखिएगा, मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। माथुर ने पूरी कोशिश की कि वो पुलिस वालों को भी रिश्वत दे देगा और बीकू को अपना स्टेटमेंट वापस लेने के लिए भी मजबूर कर देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आयरिश मजिस्ट्रेट जब अपने पुलिस वालों के साथ में माथुर को गिरफ्तार करने के लिए आया और बहुत तलाश करने के बाद में जब माथुर को गोदाम में ढूंढा गया तो देखा कि माथुर ने अपने कमरे की, गोदाम की कमरे की छत से खुद को फांसी लगा ली थी। अब सरदार तो राधागंज से भाग चुका था, बीकू गिरफ्तार हो गया था, राजमोहन को भी गिरफ्तार कर लिया गया। बीकू और राजमोहन अब जेल में हैं और मातंगिनी का जहाँ तक सवाल है वो अपने बाप के पास में चली गई।
और कुछ समय बाद में उसकी भी डेथ हो गई, ऐसा कहा है इस कहानी के एंड में Bankim Chandra Chatterjee ने। तो ये नोवेल थी Rajmohan's Wife. उम्मीद करता हूँ आपको कहानी पसंद आई। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये कहानी भी समझ में आई होगी और अब इस पे आप आंसर भी लिख सकते हो। ऐसी बहुत सारी समरीज मैंने बना रखी है चैनल पर और भी बनाते रहेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।